देर लगेगी मगर सही होगा, तुम्हें जो चाहिए वो ही होगा। दिन बुरे हैं जिंदगी नहीं, ठोकर नहीं खाओगे जनाब तो जानोगे कैसे तुम शीशे के बने हो या पत्थर के। Hi, this is Rhythm Srivastava, MBBS first year student of GSVM Medical College Kanpur. So आज का वीडियो हमारा होने वाला है नेक्स्ट सिक्सटी डेज स्ट्रैटेजी पे कि हम लोग NEET टू ज़ीरो टू ज़ीरो में कैसा अपना बेस्ट दे पाएँ। तो देखो यार, पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाह रहा हूँ कि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ सीरियस स्टूडेंट्स के लिए जो सही में चाहते हैं NEET में सिलेक्शन लेना। जो बिल्कुल भी सीरियस नहीं है यार, प्लीज़ वो ये वीडियो अभी लीव कर सकते हैं, और जो सीरियस है वो आखिरी तक देखना। थोड़ा वीडियो लंबा होगा मगर पक्का आपको फ़ायदा करेगा। तो देखो यार, पहले मैं बात करूंगा तीन तरीके के स्टूडेंट्स में कैटेगरी में डिवाइड कर लेता हूँ, उनको एक सजेशन देना चाहता हूँ। अच्छा लगे बुरा लगे सॉरी, मगर प्लीज़ यार ये सच बात है। तो देखो, अगर आपके अभी भी ढाई सौ से कम आ रहे हैं, फुल सिलेबस टेस्ट आप दिए होगे एक ना एक बार, और आपके अगर अभी भी ढाई सौ से कम आ रहे हैं तो प्लीज़ यार आप टू ज़ीरो टू वन के लिए प्रिपेयर करो। अब आप टू ज़ीरो टू ज़ीरो के लिए बेकार में अपना टाइम ना वेस्ट करो, क्योंकि आप देखिए मैं आपको सच बात बता रहा हूँ, अगर अनटिल अनलेस आप किसी कैटेगरी से ना हो, मतलब जनरल ओबीसी के अलावा अगर आप कोई कैटेगरी होल्ड करते हो तो ठीक है, आपको हो सकता है कम मार्क्स में मिल जाए, मगर अगर आप जनरल ओबीसी से हो, ठीक है, तो प्लीज़ यार आप लोग टू ज़ीरो टू ज़ीरो को लेना प्रिपेयर करके अब आप टू ज़ीरो टू वन पे टारगेट करो, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब आपके मार्क्स अगर ढाई सौ से चार सौ आ रहे हैं, ठीक है, तो यार आप लोग टू ज़ीरो टू ज़ीरो में अच्छा कर सकते हो, मगर एक बात याद रखना, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। मतलब ये समझ लो सब लोग का प्रिपरेशन हो चुका है, ठीक है, ये मान के चलो सब लोग का प्रिपरेशन हो चुका है, जो सीरियस बच्चा होगा उसके प्रिपरेशन हो चुके हैं, तो तुमको बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी, मतलब होता नहीं है कि यार मतलब एकदम दिन रात बस अब लग ही जाना है एकदम, मतलब अब सब कुछ भूल जाना है, सब कुछ त्याग देना है, तब तुम कर लोगे, ठीक है। और बाकी जिनके चार सौ, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ आ रहे हैं, उनके लिए मेरा यही सजेशन है कि यार आप देखो, आप लोग एक ऐसे स्टेज पे हो ना कि यार आप लोग बस एक हिट लगा सिलेक्शन और एक गलती हुई सिलेक्शन से दूर। तो ये बात है कि यार बिल्कुल मतलब आप सब लोग भी एकदम सीरियस हो जाओ, क्योंकि कंपटीशन पक्का राइज करने वाला है। अब आते हैं, बात करते हैं कि क्यों कंपटीशन राइज करने वाला है। देखो यार, हर बार होता था कि देखो मैं बताना चाह रहा हूँ कैसे कंपटीशन राइज करने वाला है। एक एवरेज बच्चा जो था, जो मान लो ट्वेल्थ पास किया हो जस्ट, जिसकी अच्छी प्रिपरेशंस ना हो, वो सोचा हो कि मैं ड्रॉप लूँगा दो हज़ार इक्कीस के लिए, वो भी कुछ प्रिपेयर कर लिया होगा और अच्छा प्रिपेयर कर लिया होगा। मतलब जैसे होता नहीं यार, बहुत बच्चे ऐसे रहते हैं, जैसे सपोज लास्ट ईयर अगर कट ऑफ फाइव एट्टी गया सपोज, तो बहुत बच्चे ऐसे रहते हैं यार जो फाइव सिक्सटी, फाइव सेवेंटी तक पहुंच के रह जाते हैं, ठीक है। मगर इस बार वो सब बच्चे को बहुत ज़्यादा टाइम मिल गया, जो लोग ड्रॉप लेने वाले थे वो अब इस साल के कंपटीशन में ऐड हो गए। समझ रहे हो ना कि कैसे कंपटीशन राइज कर रहा है, जो अच्छा कर रहे थे वो बहुत अच्छा करने लगे हैं। तो यार ये मान के चलो कि कट ऑफ पक्का राइज करेगा।
कैसा भी पेपर आए, टफ आए, ईजी आए, उस हिसाब से भी कट ऑफ राइज करेगा। तो यार तुम लोग को बहुत मेहनत करनी है बिल्कुल, मतलब आप ये ना सोचो कि तुम्हें बहुत अच्छी तैयारी हो गई तो तुम राजा बन गए। यार इस टाइम बिल्कुल भी मतलब अपने आप को ढील मत छोड़ो। तो चलो प्लान की बात करते हैं कि हम लोग को कैसे क्या करना रहेगा। तो देखो मेरा प्लान ये है कि हम लोग थर्टी फर्स्ट अगस्त तक अगर सिलेबस अपना एक बार रिवीजन खत्म कर लें तो फिर हम लोग लास्ट वही twelve days, ten twelve days हम लोग फुल सिलेबस पेपर देंगे और कोशिश करेंगे एक एक दिन में दो दो दे लेंगे, ठीक है। और देखो यार मैं स्ट्रैटेजी आपको बताऊंगा। देखो यार तुमको क्या करना है, आ, पूरे सिलेबस को जो आप लोग पूरा सिलेबस पढ़ते हो, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का, तीनों को कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर लो। जैसे फॉर एग्जांपल एलन के क्लासरूम बच्चों का क्या होता है कि सिक्स सिलेबस में लोग डिवाइड कर देते हैं पूरे सिलेबस को, तो उसमें क्या होता है कि वो उस हिसाब से प्रिपरेशन करो और उस हिसाब उस उसका पेपर देते हो। तो देखो हम लोग क्या करेंगे, इसमें क्या स्ट्रैटेजी हमारी रहेगी कि देखो फॉर एग्जाम्पल अब हमको आपने शुरू की टॉपिक होती है यार ज़्यादातर लोगों की मजबूत होती है, कैनमेट ये मैकेनिक्स वाला पार्ट ज़्यादातर लोगों को अच्छा लगता है और आता भी रहता है। होता क्या बाद के लेसन्स में बच्चे परेशान होते हैं जो बाद में आते हैं, ऑप्टिक्स होती है या मॉडर्न फिजिक्स फिजिक्स होगी जिसमें यार अच्छा स्कोर कर सकते हो, मगर due to lack of knowledge और लैक ऑफ कॉन्सेप्ट आप कम स्कोर कर ले जाते हो। मेरा ये कहना है अब हम लोग पीछे से पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखो यार हमारा टारगेट ये रहेगा कि मैं शेड्यूल ये है कि आपको देखो यार दिन भर में अब आपको कम से कम दस बारह घंटे की सेल्फ स्टडी करनी है। देखो यार अब कोई और चीज़ में टाइम अपना मत दो, दस बारह घंटे की सेल्फ स्टडी करनी है। और ये बात याद रखना, इट्स नाउ और नेवर वाला सीन है, ठीक है, अभी कर लो या कभी नहीं कर पाओगे। देखो मेरा एक चीज़ बात कहना है एकदम सही यार, देर से बनो पर ज़रूर कुछ बनो, देर से बनो पर ज़रूर कुछ बनो। लोग पता है आजकल पता है खैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं, समझ रहे हो ना। तो एकदम यार लग जाओ। तो फिर देखो हम लोग को करना क्या रहेगा, बायो में थर्टी एट लेसन है, फिजिक्स में थर्टी थर्टी है, फिजिक्स और केमिस्ट्री में थर्टी थर्टी है। हम लोग को क्या करना है, देखो यार पाँच से मतलब मंडे टू सैटरडे हम लोग को क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है। उससे रिलेटेड जैसे मान लो आज हमने प्लान किया कि आज हम लोग पढ़ेंगे फिजिक्स और बायो, तो हम लोग मान लो सपोज, मैं आपको नहीं कह रहा कि आप सात बजे उठो, मगर मेरा अब ये कहना है कि यार रात को ज़्यादा देर ना पढ़ने की आदत डालो। अब धीमे धीमे उस शेड्यूल में अपने आप को, वो एन टी ए वाले शेड्यूल में अपने आप को ले आओ कि दो से पाँच होना है पेपर, तो उस हिसाब से अपने आप को ढाल लो, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि आ, उठे हम लोग, मान लो सपोज सात बजे हम लोग उठे, फिजिक्स या बायो आपको जो भी करने का बनो। देखो मैं फिजिक्स करता था सुबह, मेरे को लगता था यार कॉन्सेप्चुअल चीज़ें कम टाइम में गेन की जा सकती है, सुबह माइंड फ्रेश रहता है। सात से बारह, सात से एक, मतलब जब तक आपका लंच टाइम ना हो तब तक आप लोग फिजिक्स करो, ठीक है। फिजिक्स करना मतलब क्या है, कोई लेसन हम लोग पढ़े, एक बार पढ़ चुके होगे अभी तक, मैं ये मान के चल रहा हूँ। देखो जो बच्चे कम भी ला रहे होगे वो लोग भी पढ़े होंगे, उनको अपनी कमियाँ पता होगी या फॉर्मूला नहीं याद होगा या कॉन्सेप्ट्स नहीं सही से पता होंगे या प्रैक्टिस नहीं किया होगा या लापरवाही करी होगी, ठीक है। इसके अलावा और कुछ रीज़न नहीं है, आपको पता है इस लेसन में क्या है। तो यार एक एकदम मतलब होता है ना रैपिड रिवीजन मारो। रिवीजन में क्या करना है, जैसे फिजिक्स में क्या अभी टाइम मिला है तो यार थ्योरी थोड़ा सा रिवीजन मार दो, अच्छे से थ्योरी रिवाइज कर लो, आधा घंटा से ज़्यादा मत देना थ्योरी को। देन आते हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस। क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, करो। अगर तुमने अभी तक फिजिक्स की शॉर्ट नोट्स नहीं बनाई, short notes includes concept, Hindi में लिखो, इंग्लिश में लिखो, जैसे तुम्हें याद रखिए, अच्छा ऐसी चीज़ में ऐसा ऐसा होता है, ये चीज़ें होती है, इसको या तो याद रखना है तो याद रख लो, समझना है तो समझ लो, उसको अपनी लैंग्वेज में दो से तीन पेज में हर एक एक लेसन को कंप्लीट करो। तो तुम उसको शॉर्ट नोट्स लिख लो। शॉर्ट नोट्स कब लिखो, जब सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर दो। मान लो कोई तुमने बुक उठाई जिसमें तुम मार्क कर रखे हो, साल भर क्वेश्चन लगाए थे, और जहाँ जहाँ तुम्हें डाउट आए तो वो वो क्वेश्चन कर लेना। और कोई मान लो कोई रैंडम कोई नई बुक उठा लिए जिसमें सौ सौ क्वेश्चन ईच चैप्टर में है, तो क्या करना है, हमने पढ़ा पहले थ्योरी पढ़ी, फिर हमने क्या किया, क्वेश्चन प्रैक्टिस किया। क्वेश्चन हमको देखो हमारा टारगेट ये लेके चलना है हमेशा टाइम, मैं हमेशा बोलता हूँ जब भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करो टाइमर लगा के, मान लो 200 क्वेश्चन कर रहे हो फिजिक्स में तो 200 मिनट का टाइमर लगा के करो, ठीक है। तो मतलब एक मिनट पर क्वेश्चन फिजिक्स में हमको ये स्पीड अपनी रखनी है, ठीक है। बहुत ज़्यादा हुआ तो वन एक मिनट दस सेकंड, बस उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि यार देखो एग्जाम का प्रेशर होता है तो अपने आप यार वो टाइम हम लोग ज़्यादा ले लेते हैं यार कभी कभी, तो उस हिसाब से चलो। तो हमारा क्या करना है कि हम लोग ने थ्योरी पढ़ा, क्वेश्चंस लगाए, उसके बाद अगर अभी तक शॉर्ट नोट्स नहीं बनाए हो तो शॉर्ट नोट्स बनाओ, ठीक है। टाइम लगेगा मगर बना लो यार, देखो काम आएगी। शॉर्ट नोट्स बनाओ, क्या लिखना है, फॉर्मूला, कोई डायरेक्ट फॉर्मूलाज होते हैं, डायरेक्ट केसेस होते हैं जो याद रखने हैं वो लिखने हैं, ठीक है। और कॉन्सेप्ट्स लिखने हैं जो हिंदी में इंग्लिश में जैसे तुमको समझ में, अपने जैसे तुमको बेचना नहीं है ना नोट्स, ये अपनी शॉर्ट नोट्स अपने अपने समझने के लिए रखने ना, तो उस हिसाब से बनाओ, ठीक है। दो से तीन पेज में तुमने लेसन समराइज कर दिया, ठीक है, फिनिश हो गया। अब फिर आए बायो में। अब बायो का है, बायो का अगर यार तुमको पूरा दिन बच्चा पड़ा हुआ है लगभग, मैं कहूँगा कि मान लो तुम एक बजे सपोज तुम लंच करें, दो बजे तक फ्री हो गए, फिर रेस्ट करो थोड़ा सा, फिर तुम मान लो तीन बजे से पढ़ना स्टार्ट कर दिया बायो। तो तुमने मान लो बायो पढ़ा, तो अभी तक देखो यार तुमको क्या करना है कि बायो में एनसीईआरटी पढ़ो, एनसीईआरटी में जो एक्स्ट्रा पॉइंट्स लिखे वो पढ़ो, बहुत ज़्यादा अब एक्स्ट्रा के बारे में मत जाने लगना। मतलब एनसीईआरटी में जितना तुम साल भर मेहनत करके लिख चुके हो एक्स्ट्रा पॉइंट्स, और जो जो एनसीईआरटी का डायग्राम एक एक सारी सारी चीज़ें हैं उसको मेमोराइज ज़्यादा ज़्यादा करते हो, ठीक है। मान लो तुमने, मेरा मानना है कि एक एवरेज स्टूडेंट भी यार दो घंटे में एक लेसन कंप्लीट कर सकता है बायोलॉजी एनसीईआरटी का, ठीक है। तो तुमने मान लो खत्म किया, दो लेसन तुमने कंप्लीट किए। अब बायोलॉजी में हम लोग को क्या टाइमर, मान लो अगर हम 200 क्वेश्चन बायोलॉजी में लगा रहे हैं तो हम लोग को टाइमर क्या सेट करना है, 100 मिनट्स का, 30 सेकंड्स पर क्वेश्चन, मैक्सिमम कितना होना चाहिए 40 सेकंड, उससे ज़्यादा नहीं लेना है हमको बायो में, ठीक है। अगर हमको सही में बायो में मेन पेपर में 320, 330, 340 स्कोर करना है तो यही हम लोग की स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। तो अभी से आदत डाल लो, अच्छा है। तो फिर क्या करना है हम लोग को, इस हिसाब से टाइमर सेट कर लेना है। तो अब क्या होगा कि मान लो सात बजे तुमने बायो पढ़ के खत्म किया, बायो के लिए कोई शॉर्ट नोट्स नहीं बनानी। मैं हमेशा कहता हूँ बायो की कोई शॉर्ट नोट ऐसा एग्जिस्ट ही नहीं करता। NCERT is your only short notes, वही तुम्हारी हैंडबुक है, वही तुम्हारी सब कुछ है, ठीक है। बाकी तुम मेमोराइज करने के लिए अलग अलग मेथड्स यूज कर सकते हो, मगर वही तुम्हारा सब कुछ है, ठीक है।
अब क्या हुआ, नौ बजे तुम्हारा हो गया फिजिक्स और केमिस्ट्री बायो आज का पूरे दिन का तुमने जो जो टारगेट सेट किया था तुमने कंप्लीट कर लिया। अब क्या हुआ, रात को तुमको क्या करना है, फिजिक्स की शॉर्ट नोट्स उठाओ, एक बार देखो यार कि जो जो आज हमने पढ़ा था उनको कितना याद है, ठीक है, और जो जो क्वेश्चन में फंसे थे एक बार उसको पैनी नज़र से एक बार देख लो, ठीक है, आधा घंटा लगेगा यार, सब कर लोगे सब। फिर बायो में देखो, सेम यही काम करो कि कहाँ का फंसे, क्या क्या हुआ, कहाँ का डाउट आया, क्या क्या सारी चीज़ें करी हमने। अब क्या दस बज रहा है, अगले दिन का प्लान करो, साढ़े दस ग्यारह, फैमिली के साथ थोड़ा टाइम दे लेना, ठीक है। उसके बाद ग्यारह बजे, उसके बाद तुम क्या करो कि <clears throat> पूरे दिन भर का जो हमारा एक शेड्यूल था उसको अपने माइंड में, माइंड मैप जैसे हमने पहले एक बार रिवाइज कर लिया है कि हाँ यार बायो में हमने ये पढ़ा, फिजिक्स में हमने ये पढ़ा, ये चीज़ें, अब हमको कल केमिस्ट्री में ये पढ़ना है। और देखो यार दो दो सब्जेक्ट्स का पैनल बनाओ, पहले दिन फिजिक्स बायो, दूसरे दिन फिजिक्स केमिस्ट्री, तीसरे दिन बायो केमिस्ट्री, तो तीन दिन में पूरे तीनों सब्जेक्ट रिवाइज हो गए दो दो के पैटर्न में। अब क्या वो रात को जैसे ग्यारह बज गए तो यार सोने का मन करे सो जाओ, जगने का मन करे तो कुछ ये सब वीडियोस मत देख लेना अगला, जो आजकल ट्रेंड में चला रोस्ट इसको उसको कर रहा है वो उसको कर रहा है। देखो यार जो ये यूट्यूब वर्सेस टिकटॉक हुआ, ठीक है, सबने बहुत एंजॉय किया, सबने बहुत एंजॉय किया यूट्यूब वर्सेस टिकटॉक। देखो यार उसमें पता है क्या, दोनों का फायदा हुआ, दोनों का फायदा हुआ, नुकसान किसका हुआ, सिर्फ हम लोग का। किसका, हम लोग का, वी ऑडियंस, हम सबका नुकसान हुआ। तो यार इस टाइम तुम्हारा ये सब टाइम ये सब चीज़ में किल करने का नहीं है कि यार वो कौन सही है, क्या कौन सही है, क्या गलत है, यार इसमें तुम्हारा टाइम वेस्ट करने का नहीं है। इस टाइम तुमको सिर्फ फोकस किस चीज़ पे करना है, अपने ऊपर, अपने पढ़ाई के ऊपर। यार अपने पेरेंट्स के बारे में सोचो यार, बनना है ना यार उनको, ये सब चीज़ों में कहाँ यार तुम अपने आप को उलझा रहे हो, ठीक है। तो ये सब चीज़ों से दूर रहो यार, बढ़िया रात को ग्यारह बजे फ्री हो, गाना सुनो, म्यूजिक सुनो, या जो तुमको अच्छा लगता है गेम खेलो, ठीक है। अगले दिन फिर उठे, अगले दिन मान लो हमने प्लान रखा था फिजिक्स और केमिस्ट्री का, अब तुमने अगर सुबह का स्लॉट फिजिक्स को दिया तो सेम फिर से दो। अब क्या होता है कि कुछ लोग पूछते हैं कि भैया जैसे अलार्म लगा के सो रहे हैं, उस टाइम उठे नहीं, या हम जब सोने को सोचते हैं तब सो नहीं पाते। तो मैं हमेशा कहता हूँ यार जब भी सो उसके छः घंटे बाद का अलार्म लगा लो। एक बजे सो सोने जा रहे हो सात बजे का अलार्म लगा लो, दो बजे सोने जा रहे हो तो आठ बजे का अलार्म लगा लो, बारह बजे सोने जा रहे हो तो छः बजे का। कोशिश करना ज़्यादा रात तक मत जगना यार, ठीक है। अगले दिन हम लोगों ने बनाया फिजिक्स और केमिस्ट्री का प्लान। फिजिक्स को फिर सेम वही पैटर्न में फॉलो किया। अब देखो यार टारगेट ये लेके चलना है ना यार, एक दिन में एक चैप्टर खत्म करना है। कुछ बड़े बड़े चैप्टर्स होंगे जो दो दिन दो दिन लेंगे, तो यार फिफ्टी डेज में हम लोग को करीबन पूरा सब कुछ खत्म करना है। और मैं ये गारंटी कर रहा हूँ कि अगर यार तुम लोग ये स्ट्रैटेजी फॉलो करोगे तो यार मार्क्स पक्का इंक्रीज करेगा, ठीक है यार। तो फिजिक्स का केमिस्ट्री का सेम वही फिर पैटर्न में तुमने फॉलो किया, physics first half is for physics, second half is for chemistry. Then फिर अगेन रात में हम लोग का जो मतलब इवनिंग टाइम जो बचा उसमें फिर अगेन पूरे दिन भर का रिवाइज किया। अगले दिन का सोचा क्या करना है, जो क्वेश्चन गलत किए तो उसको देख लिया, ठीक है। ऐसे चलते चलते हम लोगों ने छः दिन करे। अब कैसे क्या डेली का टारगेट क्या होना चाहिए, बायो मैं हमेशा कहता हूँ यार दो चैप्टर तो कम से कम डेली करो। मान लो कुछ चैप्टर्स बढ़े, एवोल्यूशन बढ़ा है, नहीं हो पाएगा, दो चैप्टर एवोल्यूशन के साथ एक और कोई छोटा चैप्टर ले लो अलग बात है, वरना एवोल्यूशन इटसेल्फ ही शायद हो पाए, ठीक है। तो यार तो देखो मान लो वो सब हुआ तो अड़तीस लेसन है बायो में अपने, तो हमको पचास दिन में ख़त्म करने हैं, तो मतलब हम लोग के पास ऐसा ऑप्शन है देखो। और प्लस हम लोग क्या चल रहे हैं, अल्टरनेट चला रहे हैं ना, तो यार बायो भी हम लोग डेली तो नहीं पढ़ रहे हैं ना। मतलब अगर तुम देखा जाए तो देखो तीन दिन में दो बार ही बायो की टर्न आई, ऐसे सारे सब्जेक्ट्स की दो बार टर्न आएगी, तो ऑलरेडी तुम्हारा मतलब सिक्सटी सिक्स परसेंट ही तुम्हारे पास बच रहा है, टू बाई थ्री टाइम ही तुम दे रहे हो एक सब्जेक्ट को। मतलब जो तुम्हारे टोटल डेज है, मान लो सिक्स डेज का अगर तुम प्लान करो तो उसमें चार दिन ही तुम बायो को दियो, चार दिन ही फिजिक्स को दियो, चार दिन ही केमिस्ट्री को दियो, उस हिसाब से लेके चलना। तो उस हिसाब से देखोगे तो तुम्हारे पास तुमको करना पड़ेगा। तो कुछ लेसन दो का एवरेज लेके चलो, कुछ जो पढ़े हो उसको एक का लो, मगर हमारा क्या टारगेट है कि ख़त्म मतलब ख़त्म, ख़त्म मतलब ख़त्म, मतलब मेरे को कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट, कुछ भी नहीं बचना चाहिए उसमें, कुछ भी नहीं बचना है। मतलब क्वेश्चन सॉल्व किए, देखो होता क्या यार, मान लो नब्बे में तुम पचासी क्वेश्चन सही कर रहे हो बायो में, तो यार तुम ऐसे तो बहुत अच्छी बात है यार, नब्बे में पचासी सही करो, नब्बे में अस्सी सही करो, बहुत अच्छी बात है। मगर देखो यार अपने आप से मानता रहो, मेरा ये कहना है कि मान लो जो तुम पांच क्वेश्चन गलत कर रहे हो वो ही पेपर में आ गए, ठीक है, तो यार तुम्हारा बहुत नुकसान होगा। होता है क्या कि हम कोई लेसन पढ़ते हैं, तुम लोग सौ में नब्बे क्वेश्चन सही कर लेते खुश हो जाते हैं बहुत ज़्यादा यार, सोचते हैं अब तुम राजा बन गए इस लेसन के, यार हमको सब कुछ आता है। नहीं, सब कुछ नहीं आता, सब कुछ आता तो सौ में सौ सही होते। तो हम लोग को उन दस क्वेश्चन के ऊपर भी वर्क करना, सौ में नब्बे सही हुए बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, मगर जो दस गलत हुए उस पर वर्क करना। अगर वो दस क्वेश्चन मान लो हम कहते तुम बहुत अच्छा पढ़े, इलेक्ट्रोस्टैट्स बहुत भयंकर पढ़े हो, तुमने सौ में नब्बे क्वेश्चन लगा दिया, हमने कहा ये पूरा एकदम धुआं धुआं, हमने कहा नौ नब्बे का तुमने पंचानवे लगा लिया सही सही, तुम बहुत खुश थे। हमने कहा पेपर में आए क्वेश्चन दो इलेक्ट्रोस्टैट के, और वो उन कॉन्सेप्ट पे आए जो तुम पांच में नहीं कर पा रहे थे, जो पांच क्वेश्चन उनमें से उठ के आ गए। अब बताओ तुम्हारा क्या होगा, इलेक्ट्रोस्टैट्स के पूरे लेसन से सिर्फ दो क्वेश्चन आए और वो तुम दोनों नहीं कर पाए या एक ही कर पाए, तो तुम्हारी एफिशिएंसी क्या रह गई, जीरो परसेंट या फिफ्टी परसेंट। तुम खुद सोच लो कि एवरी क्वेश्चन वैल्यूज, हर क्वेश्चन का इंपॉर्टेंस होता है यार। तो कभी भी गलत कर रहे हो ना यार कोई क्वेश्चन, तो उसको पूरी तह तक जाओ कि क्यों गलत हो रहा है हमसे क्वेश्चन। गलत होना गलत बात नहीं है, गलत होना क्वेश्चन का गलत बात नहीं है, क्यों गलत हो रहा है ये जानना, नहीं जाने तो गलत बात है, जान जाओ कि क्यों गलत हो रहा है तो उसको सही कर लोगे यार, ठीक है। तो ऐसे हम लोग क्या करेंगे, सिक्स डेज हम लोग पढ़े मंडे टू सैटरडे। अब संडे क्या है, पूरा रिवीजन करना है, आगे नहीं भागना है, जल्दीबाजी में आगे हम भागेंगे भागेंगे नहीं, भाग रहे नहीं, सब्र करो यार, करो सब्र, ठीक है। तो आगे नहीं भागना है। सिक्स डेज में हम लोगों ने मान लो फिजिक्स में छः लेसन कंप्लीट किए, पांच लेसन कंप्लीट। हमने क्यों बोला था शॉर्ट नोट्स बनाओ, अब तुमको क्या करना है, शॉर्ट नोट से पढ़ोगे तुमको समझ में आएगा, तुम्हारे दोस्त को समझ में ना आए उसको दिखाना ही मत, उसको समझ में भी नहीं आएगा, तुमको समझ में आएगा हाँ यार हाँ यार ये फॉर्मूला ये ऐसा केस होता था जब सेमी सेमी स्फेरिकल सरफेस के ऊपर ऐसी बॉडी आ जाती है तो ऐसा हो जाता है, ये फॉर्मूला लग जाता है, ये चीज़ें हो जाती है, अच्छा हाँ ये होता था, ये चीज़ें थी, ऐसा ऐसा सब चीज़ें तुम विद इन टेन मिनट्स में तुम एक लेसन रिवाइज कर लोगे। तो क्या होगा फिजिक्स का, फिर तुम एक बार देख लो, फिर एक बार पैनी नजर से वो क्वेश्चन जो गलत किए तो उसको देख लो, क्या हुआ तुमको समझ में आया ना कि तुम अपनी कमजोरियों पे वर्क कर रहे हो, ठीक है, तुम इंप्रूव करते जाओगे। देखो यार, जिसको क्वेश्चन पेपर्स की प्रॉब्लम है या सिलेबस कैसे डिवाइड करें, क्या करें, कैसे करें, खुद से नहीं कर पा रहे हो, या कौन से क्वेश्चन पेपर लगाएँ, कौन सी बुक लगाएँ, क्या लगाएँ, तो देखो यार जो सूटेबल बुक्स थी जो आपको लास्ट टाइम लगानी चाहिए, और इवन टेस्ट पेपर्स जो एलन के क्लासरूम के इस सेशन के हैं, वो एंथ्यूज सॉरी अचीवर्स फेज के, वो मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप चैनल पे डाल रखे हैं। उसका नाम है Rhythm Srivastava, R H Y T H M space Srivastava. आप टेलीग्राम ऐप पे सर्च करोगे, ज्वाइन कर लो, सारे पेपर्स मिल जाएंगे, सारे इंपॉर्टेंट स्टफ्स मिल जाएंगे। अगर आप खुद से नहीं बना पा रहे हो, ठीक है, तो वहां से भी आप हेल्प ले सकते हो। तो अब क्या हुआ कि हम लोगों ने छः दिनों की मेहनत को हम लोगों ने सात दिनों में क्या कर लिया, अपने पास कैद कर लिया कि हाँ यार ये चीज़ अब मेरी पक्की हो गई, अब हम फोड़ देंगे टॉपिक। सेम अगले दिन का प्लान किया, सेम अगली स्ट्रैटेजी प्लान किया, सेम वैसे ही चले, सेम फिर अगला हफ्ता निकाला, सेम ऐसे करते करते, तुम मजाक नहीं कर रहे, अगर तुम ऐसे पैटर्न फॉलो करते रहोगे फोर्टी फाइव डेज में तुम फिनिश कर लोगे, ठीक है। जो बच्चे कम ला रहे थे, चार सौ से कम ला रहे थे, वो भी मेहनत करके, क्योंकि यार देखो एक चीज़ जान लो, तुम चार सौ से कम ला रहे हो तो अगर मान लो तुम्हारे चार सौ नंबर आ रहे हैं, तीन सौ अस्सी आ रहे हैं, चार सौ बीस, चार सौ पचास आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम खराब हो साढ़े पाँच सौ वाले से। पता है तुमने क्या गलती की है, तुमने कभी अपनी गलतियों पे वर्क नहीं किया, बस यही तुमने अपनी गलती की। और वो साढ़े पाँच सौ वाले ने वर्क कर लिया है, इस वजह से वो और कर, अच्छा करता जा रहा है, वो छः सौ पे पहुंच गया और तुम साढ़े चार सौ पे अटके हो। समझ लो ना अपनी गलती। तो गलतियों का एनालिसिस करो। देखो यार मैंने सारी चीज़ों के ऊपर वीडियो बनाया कि टेस्ट पेपर अगर अटेम्प्ट करना है तो उसके ऊपर एनालिसिस कैसे करना है, स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। मैंने सब्जेक्ट वाइज स्ट्रैटेजी बता रखी, केमिस्ट्री में तीनों ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, फिजिकल की, फिजिक्स की मैंने बना बता रखी कि क्या आखिरी में करना चाहिए। देखो यार प्रैक्टिकली मैं ये नहीं बोलूंगा कि यार अगर तुम्हारे दस नंबर आ रहे हैं फिजिक्स में तो तुम वो वीडियो देखने के बाद एक सौ बीस ले आओगे, मगर हाँ यार अगर तुम लैक कर रहे हो, तुम्हारे अंदर तुम्हारे साठ सत्तर अस्सी आ रहे हो तो तुम पक्का एक सौ बीस क्रॉस कर जाओगे। तो मैंने वो सब प्रैक्टिकली लॉजिकली पॉसिबल चीज़ों को ही बोला है उसमें, ठीक है। देखो हाँ तो समझ में आया ना, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने ऐसे प्लान कर लोगे तो फ़ायदा क्या रहेगा कि हम लोग पूरा अपना सिलेबस पैक कर लिए। अब क्या है, मेरे पास दस दिन बचा है, दस दिन में जितने मॉक टेस्ट दे सकते हो। देखो यार एलन का मॉक टेस्ट दो, आकाश की ए I T S के चक्कर में मत पड़ना, मेरा पर्सनल सजेशन है यार, बाकी अब तुम लोग के ऊपर है, क्योंकि यार वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल का रहता है और यार डिप्रेस अगर दस दिन पहले हो गए ना एग्जाम के तो बहुत बेकार होगा। एलन का पेपर मोर और लेस मेन पेपर जैसा ही होता है, थोड़ा सा लेवल हाई होता है, तो यार अच्छा है, थोड़ा सा लेवल हाई होना अच्छा है। हमेशा टाइमर सेट करके क्वेश्चन लगा। देखो आज के हम लोग के वीडियो से पहले हम तुमको ये बताते हैं हाईलाइट्स क्या है, कैसे फॉलो करना है, क्या शेड्यूल फॉलो करना है, अपनी गलतियों पे कैसे वर्क करना है, कैसे क्या रिवाइज करना है, वो बताया। दूसरी चीज, जब भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी हमेशा टाइमर लगा के क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, ये हम लोगों ने डिस्कस किया।
अब आगे देखो एक और चीज़ जान लो कि देखो यार जब आखिरी के जैसे तुम्हारे इकतीस अगस्त तक सिलेबस फिनिश हो गया, ठीक है, देखो यार थोड़ा बहुत लूप होल्स बचेगा मानते हैं, कभी भी यार आखिरी दिन तक इंसान नहीं कह पाता कि मेरा पूरा सिलेबस खत्म हो गया, मेरे को सब आता है, मैं एक्सपर्ट हूँ, मेरे को सब आता है, हम कभी नहीं कह पाते यार। बीइंग एन NEET एस्पिरेंट मैं भी रहा हूँ, मेरे को भी आखिरी दिन तक अपने ऊपर डाउट था कि यार तुम्हें सब आता है कि नहीं आता। तो यार नॉर्मल बात है, परेशान मत हो, ऐसा भी लगेगा भूले जा रहे हैं, अरे यार सब भूले जा रहे हैं यार, हम तो सब पढ़े तो सब भूल गए, अब सब माइंड में रहता है, क्वेश्चन देखोगे ना सब याद आ जाएगा। तो देखो उसके बाद अगले दस दिन तक तुम क्या करोगे, डेली दो पेपर लगाओगे, एक दो से पाँच और एक अपने कोई सुटेबल टाइम पे, दो तीन घंटे का पेपर, दो घंटे का एनालिसिस, तीन घंटे का पेपर, दो घंटे का एनालिसिस। एनालिसिस में जो गलत हुआ है, बायो का कोई लाइन गलत हुई एनसीईआरटी की, वो लाइन पढ़ो, वो पूरा पैराग्राफ पढ़ो, उसके पीछे का पैराग्राफ पढ़ो, उसके आगे का पैराग्राफ पढ़ो। फिजिक्स में कोई चीज़ गलत हुई उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट पढ़ो, उसका फॉर्मूला पढ़ो, क्यों गलत हुई। अच्छा देखो जब क्वेश्चन गलत होता है उसके बगल में लिख दो सिली मिस्टेक। सिली मिस्टेक मतलब क्या होता है, तुमने ध्यान से पढ़ा ही नहीं यार क्वेश्चन, या तुम सही जा रहे थे गलती कर गए कैलकुलेशन में। तो ये सब गलतियां होती हैं, इसको कम करो। गलतियां सबसे होती है, नेगेटिव सबका होता है, कम जो कर लेता है उसका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो सिली मिस्टेक्स पे वर्क करो। ये हाँ, अब फिजिक्स में जैसे गलतियां हुई तो फॉर्मूला में नहीं आता था, अच्छा फॉर्मूला नहीं आता था, फॉर्मूला रिवाइज कर लो। अच्छा कॉन्सेप्ट नहीं आता था, अच्छा हम सही जा रहे थे मगर कैलकुलेशन गलत कर दिया, अरे यार सही करना है, ध्यान देना। सेम ऐसे केमिस्ट्री पढ़ो, अच्छा यार ये रिएक्शन का मेरे को रिएजेंट का वही गलत पता था कि मैकेनिज्म ही मेरे को गलत पता था, अच्छा इस वजह से गलत हुआ। अच्छा यार इनऑर्गेनिक रिएक्शन में एक्सेप्शन ही मेरे को याला नहीं पता था, अच्छा इस वजह से क्वेश्चन गलत हुआ। तो समझ रहे हो ना, ऐसे करके तुमको अपने लूप होल्स पे वर्क करने, तो दस दिन में बीस पेपर दोगे तो उससे बहुत कुछ कवर हो जाएगा। बाकी यार मैं फुल सिलेबस पेपर अपने telegram channel पे डालता रहूँगा, उसको करते रहना। जहाँ से फुल सिलेबस मिले, लोकल कोचिंग्स का ना लगाना, थोड़े स्टैंडर्ड कोचिंग्स का लगाना, और हाई लेवल के चक्कर में मत पड़ना, प्रीवियस ईयर लगा लेना, ठीक है। तो यार इतना ही मेरा कहना है कि बस यार मतलब समझो ना यार, अब मेहनत, अब टाइम मिली है तो मेहनत कर डालो यार। मतलब कट ऑफ यार राइज करेगा, मैं तुम लोग को झूठ नहीं बोल सकता कि यार कट ऑफ राइज नहीं करेगा। कुछ लोग मेरे से पूछते हैं भैया वो टीचर ने बोला था यार पेपर बड़ा टफ आने वाला है इस बार, भैया पेपर टफ आएगा कि ईजी आएगा? हमने तो यार पहली बात, हम एनटीए के डायरेक्टर जनरल नहीं है ना, वो टीचर है जो बता रहे हैं कि पेपर टफ आने वाला है, ठीक है। इवन एनटीए वालों को भी नहीं वो रिवील करते हैं यार, उनको भी सही से नहीं, जब तुम कोई भी उसके चेयरमैन को हटा दो तो और किसी से भी पूछो तो उनको भी नहीं पता, वो लमसम गैस करते नहीं यार एनसीईआरटी बेस्ड आएगा, ऐसा आएगा वैसा आएगा बोल देते हैं। तो यार तुम्हें सही बात है, पेपर थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का रहेगा तो तुम लोग फ़ायदे में रहोगे। देखो मॉडरेट लेवल का रहेगा तो एक नंबर गिरने पे तुम्हारा रैंक का कम नुकसान होगा, मगर वही ईजी आएगा ना तो यार एक एक नंबर पे हो सकता है तुम कॉलेज पा रहे हो ना पाओ, समझ रहे हो ना। तो यार और ये क्या लेवल वेवल क्या होता है यार पेपर का, पेपर टफ है ईजी है, यार तुमने पढ़ा है तो तुम्हारे लिए सब ईजी है। देखो यार हम लोग के लिए वो चीज़ें जब तक टफ रहती हैं जब तक हमें आता नहीं रहता है, और जब आ जाता है वही चीज़ें ईजी हो जाती है।
तो सिंपल सी बात यह है कि हम लोग को सब कुछ सीखना है, रिवीजन प्रॉपर करना है, और यार सीरियस सिंसियर हो करके कोई फालतू के वीडियोस में नहीं पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे कंसंट्रेट करना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे कंसंट्रेट करना है, अपने ड्रीम पे कंसंट्रेट करना है, अपनी वो प्रेशियस ज्वेलरी पे कंसंट्रेट करना है, स्टेथोस्कोप पे कंसंट्रेट करना है, समझो ना, वो वाइट कोट पे कंसंट्रेट करना है बस। बाकी दुनिया की सारी चीज़ें भूल जाओ यार। इस टाइम तुम वो बन जाओ, क्या बोलते हैं, तपस्या करो यार। तुम जो होते हैं ना गुरु लोग होते हैं जो तप करते हैं, वैसे एकदम मतलब सन्यासी बन जाओ, एकदम सब कुछ भूल के, सब मोह माया भूल करके पढ़ाई में लग जाओ, ठीक है। और बाकी जो मैं हर वीडियो में आपसे आखिरी में पूछता हूँ वो इस वीडियो में भी पूछूंगा, पूछ लूँ? चलो पूछता हूँ। हाउस द जोश? हाई होना चाहिए, बहुत हाई होना चाहिए, क्योंकि हम लोग NEET को फोड़ने वाले हैं तेरह सितंबर को, ठीक है। वो सीट हमारी रखी हुई है मेडिकल कॉलेज में। तो यार पढ़ते रहो, बिंदास रहो, और अच्छा लगे तो शेयर कर देना। चलो बाय बाय, अगले वीडियो में मिलते हैं।